हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज मैं वीडियो में बात करने वाला हूँ आपके जो रेडमी फ़ोन होता है उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे कैमरा फीचर्स देखने को मिलता है। तो बहुत लोगों को पता नहीं होता ये फीचर्स का इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ सारी सेटिंग के बारे में। जैसे इसमें अलग अलग फंक्शन होता है हर एक हर एक कैमरे का सेटिंग का, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के वीडियो में यही बात करने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कैमरा को ओपन करना है। जब ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे प्रो मोड देखने को मिलता है। प्रो मोड में क्या होता है कि आप इसमें इजीली बहुत अच्छे से कस्टमाइज़ कर सकते हैं कैमरे को, ओके। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जैसे कि आई एस ओ एडजस्ट कर सकते हो, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से अपना उसके हिसाब से कलर को आई एस ओ को एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। और इसी प्रकार से ई वी आपको देखने को मिलता है जीरो पे या फिर माइनस में, या फिर कैसे एडजस्ट करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार से एफ ऑटो में देख सकते हो, डब्लू वी देख सकते हो, ऑटो में भी करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से एडजस्ट करके आप फ़ोटो क्लिक कर सकते हो, ठीक है। अब आता है वीडियो का, यहाँ से वीडियो शूट कर सकते हो। यहाँ उसके नेक्स्ट आता है फ़ोटो का, फ़ोटो से क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पे देखने को मिलता है पोर्ट्रेट। पोर्ट्रेट क्या होता है, जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट को आप फोकस करते हैं तो बैकग्राउंड को ब्लर कर देता है, तो उसको पोर्ट्रेट मोड बोलते हैं, ठीक है। किसी भी चीज़ को फोकस करेगा बैकग्राउंड को ब्लर कर देगा, ओके। अब यहाँ पे मोर पे जाते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे चीज़ देखने को मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे नाइट मोड में फ़ोटो क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। 24 मेगापिक्सल में आ, क्लिक करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे शॉर्ट वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं तो इस पे ऊपर में आपको यहाँ पे शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको पता ही होगा शॉर्ट्स वो टिकटॉक या फिर वो यूट्यूब शॉर्ट्स भी क्रिएट कर सकते हैं। पैरानोमा में क्या होता है, जैसे आप पैरानोमा ये सब तो मैंने सिर्फ बताया, उस पर क्लिक करोगे क्लिक हो जाएगा फोटो, ठीक है। पैरानोमा में थोड़ा अलग होता है। पैरानोमा में क्या होता है कि मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको पैरानोमा में आपका वीडियो फ़ोटो है वो अलग से क्लिक करके आ जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रुक जाइए, इसको मैं बैक कर लेता हूँ और इसको मैं ओपन करता हूँ। पैरानोमा को मैंने यहाँ से क्लिक कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं जैसे फ़ोटो पे क्लिक करूँगा यहाँ से और इस तरीके से स्लाइड करूँगा, जो कैमरे में नहीं आ रहा होगा वो भी आपको कैमरे में देखने को मिलेगा, ठीक है, चारों साइड से, ठीक है। आप अपना फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। आप पीछे मत देखिए, ये सब मत जज मत कीजिएगा क्योंकि मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ फ़ोटो को क्लिक करके, ठीक है। तो आप देख जो फ्रेम में नहीं होता है उसे भी आप यहाँ से क्लिक कर सकते हो, स्लाइड होता रहेगा, ठीक है। एक तो ये हो गया, ठीक है। इसको एक्स पे क्लिक करके यहाँ से हटा भी सकते हो। अब यहाँ से आप देख सकते हैं टाइम लैप्स देखने को मिलेगा। टाइम लैप्स में आपको पता ही है, जब भी आप फ़ोटो क्लिक करेंगे तो या वीडियो क्लिक करेंगे तो उसको फास्ट कर देता है टेन टाइम्स, ठीक है। और यहाँ पे व्लॉगिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। व्लॉग वाला अगर वीडियो अगर क्रिएट कर रहे हो तो यहाँ से आप व्लॉगिंग टाइप में वीडियो शूट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे स्लो मोशन वीडियो भी देखने को मिलता है। यहाँ पे वाटर मार्क देखने को मिलता है। वाटर मार्क में आपको पता ही है, जब भी आप कोई भी चीज़ फ़ोटो वगैरह क्लिक करते हैं तो उसमें वाटर मार्क आता है और ख़ुद से आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे लेंस आपको एक्सपोजर एडजस्ट करने का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, डुअल स्विच करने का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। तो स्लो मोशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो हम इसकी बात करते हैं, ठीक है। और मूवीज़ वगैरह इफेक्ट्स वगैरह लगाना चाहते हो तो इस पर क्लिक करके इफेक्ट्स भी लगा सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक किया और मूवीज़ वाला इफेक्ट्स आपको वीडियो में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो फ़ोटोज़ वीडियोज़ वगैरह। तो आप देख सकते हो तो यहाँ पे मैंने सेट कर लिया।
आपको वीडियो में देखने को मिले।
यहाँ से इस तरीके से आप इजीली फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कर सकते हो और भी, ठीक है। और भी आप देख लीजिएगा यहाँ पे जब आप खुद यूज़ करेंगे तो आपको समझ में आ जाएंगे। यहाँ पे स्लो मोशन भी देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है वो काफ़ी स्लो फास्ट चल रहा है, लेकिन जैसे ये वीडियो क्लिक हो जाएगा उसके बाद आप देखेंगे तो इसका स्लो आपको ये चलता हुआ दिखेगा।
तो जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट।
आप देख सकते हैं, देख सकते हैं कितना स्लो हो गया, अभी कितना फास्ट था ये स्लो हो गया। तो इसी प्रकार से आप स्लो मोशन वीडियो क्रिएट कर सकते हैं। गाइस वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आई होप कि आपको सभी कैमरा की सेटिंग के बारे में आपको पता चल गया होगा। और भी कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और बाकी जो सेटिंग्स जो बताया मैंने उसको खुद भी आप यूज़ करेंगे तो आप एक्सपीरियंस करेंगे काफ़ी अच्छा। और भी कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आप लोगों का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। मिलते हैं ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।